प्यारे बच्चों, नमस्कार। पिछली वीडियो में हमने वाक्य के अंग किए थे, आज हम वाक्य के भेद करेंगे। वाक्य के भेद बेटा रचना के आधार पर और अर्थ के आधार पर दो होते हैं। सबसे पहला है रचना के आधार पर। इसमें सरल वाक्य, संयुक्त वाक्य और मिश्रित वाक्य। सरल वाक्य किसे कहते हैं? बेटा आपने पिछली वीडियो में पढ़ा था कि विधेय और उद्देश्य और विधेय क्या होता है। तो सरल वाक्य में यही बात बताई गई है जिसमें एक विधेय होता है। विधेय यानी एक क्रिया की गई है। जैसे देखो, मीना नाच रही है। अब इसमें मीना क्या है? उद्देश्य। और नाच रही है विधेय। हलवाई ने मिठाई बनाई। हलवाई क्या है? उद्देश्य। और विधेय क्या है? मिठाई बनाई। ठीक उसी प्रकार अजय और आनंद विद्यालय गए। अजय और आनंद क्या है? उद्देश्य। और विद्यालय गए विधेय। माँ ने खाना बनाया। माँ क्या है? उद्देश्य। और खाना बनाया विधेय। कहने का तात्पर्य है कि चारों उदाहरण में आपने पढ़ा कि उद्देश्य तो एक है और इसमें दो हैं, लेकिन विधेय चारों उदाहरणों में एक है। तो कहने का तात्पर्य हुआ कि जिन वाक्यों में एक उद्देश्य होता, विधेय होता है, उसे सरल वाक्य कहते हैं। कहने का तात्पर्य है कि जिसमें सिर्फ एक क्रिया की जाती है, करने वाला कर्ता दो हो सकते हैं, अधिक हो सकते हैं, लेकिन क्रिया उनकी एक होती है। समझ में आ गई? जिस वाक्य में दो या एक या एक से अधिक कर्ता होता है लेकिन क्रिया एक हो, उसे कहते हैं सरल वाक्य। समझ में आ गई बेटा? अब है संयुक्त वाक्य। संयुक्त का अर्थ होता है जोड़ना। अर्थात आपको पता ही चल गया होगा कि दो वाक्यों को जोड़ने का काम करते हैं। दो वाक्य, जैसे देखिए, माता जी घर आई और खाना बनाया। अब और लगाकर हमने इसको जोड़ दिया। ये सम, वैसे ये वाक्य अपने आप में पूर्ण होते हैं। जैसे माता जी घर आई, संपूर्ण वाक्य है, खाना बनाया संपूर्ण वाक्य है, लेकिन हमने इनको और लगाकर जोड़ दिया। ठीक है। मामा जी जयपुर गए पर रात को ही लौट आए। मामा जी जयपुर गए, एक वाक्य अपना अलग है, रात को ही लौट आए वाक्य अलग है, लेकिन हमने पर लगाकर इसको जोड़ दिया। ये दोनों जो वाक्य हैं बिल्कुल सरल है, लेकिन समुच्चय बोधक अव्यय लगाकर हम इनको जोड़ते हैं। और समुच्चय बोधक अव्यय कौन से होते हैं? और, इसलिए, तथा, परंतु, ये सब होते हैं संयुक्त वाक्य में समुच्चय बोधक। समझ में आ गई? जिन वाक्यों को दो या दो से अधिक सरल वाक्यों को समुच्चय बोधक द्वारा जोड़ा जाता है उसे कहते हैं संयुक्त वाक्य। तीसरा है मिश्रित वाक्य। इसमें एक वाक्य प्रधान होता है और एक वाक्य उपवाक्य होता है, जो उस दूसरा होता है आश्रित। प्रधान वाक्य देखिए, अध्यापिका ने पूछा कि, किसने पूछा है? अध्यापिका ने। अगर अध्यापिका नहीं पूछती तो हमें प्रश्न का उत्तर या प्रश्न नहीं पता चलता। तो यहाँ प्रधान क्या है? अध्यापिका ने पूछा। ये है हमारा उपवाक्य या प्रधान वाक्य। तुम्हारी पुस्तक कहाँ है? ये है आश्रित। कहने का तात्पर्य है कि वह वाक्य जिसमें एक उपवाक्य हो और अन्य आश्रित हो, और इनको योजक चिन्ह के द्वारा जोड़ा जाता है। योजक चिन्ह कौन कौन से होते हैं? जैसे क्योंकि, इसलिए, इस तरह के शब्दों को कहते हैं योजक चिन्ह। जैसे देखिए, और बताती हूँ मैं आपको कि जैसे अधूरा वाक्य होता है ना कि अमित ने बताया कि, अब अमित ने बताया ये क्या है? उपवाक्य। और उसे दाखिला मिल गया, ये क्या है? आश्रित वाक्य। समझ में आ गई? तो अध्यापिका ने पूछा और अमित ने बताया, ये दोनों जो हैं आपके, ये दोनों जो हैं, ये हैं आश्रित उपवाक्य। और आश्रित है, तुम्हारी पुस्तक कहाँ है? उसे दाखिला मिल गया। समझ में आ गई? कहने का तात्पर्य है कि जब हम मिश्रित वाक्य देखते हैं तो एक वाक्य दूसरे वाक्य के बिना अधूरा लगता है। जब हम वाक्य बोलते हैं तो हमें लगता है कि जैसे आगे भी कुछ होगा, क्योंकि वो अधूरा लगता है। तो और एक दूसरे पर निर्भर भी करते हैं वो। एक वाक्य दूसरे वाक्य के बिना अधूरा है। तो इसमें एक उपवाक्य होता है और शेष आश्रित होते हैं और इसे कह, इसीलिए आश्रित और उपवाक्य होने के कारण ही इनको मिश्रित वाक्य कहते हैं, मिश्रित या मिश्र वाक्य। समझ में आ गई? तो आज आपने देखा सरल वाक्य, संयुक्त वाक्य और मिश्रित वाक्य। सरल वाक्य में एक या एक से अधिक कर्ता होते हैं, लेकिन क्रिया जो है उनकी एक होती है। संयुक्त वाक्य में दो अलग अलग वाक्य होते हैं, अपने आप में संपूर्ण होते हैं, लेकिन हम उनको समुच्चय बोधक अव्यय के द्वारा जोड़ देते हैं। और समुच्चय बोधक अव्यय होते हैं और इसलिए परंतु, ठीक है। और मिश्रित वाक्य वो होते हैं जिसमें एक उपवाक्य होता है और दूसरा आश्रित होता है। अर्थात जब एक वाक्य बोला जाता है तो दूसरा वाक्य उस वाक्य के बिना अधूरा लगता है। वो एक दूसरे पर निर्भर होते हैं। एक वाक्य जो है वो दूसरे वाक्य पर निर्भर है। अध्यापिका ने पूछा, अधूरा सा वाक्य लगता है कि क्या पूछा, आगे हमें जिज्ञासा होती है कि आगे कुछ पूछा जाएगा या कुछ बताया जाएगा। तो ये वाक्य जो है, जो आश्रित होते हैं, एक दूसरे के अंदर मिले हुए होते हैं, एक दूसरे पर डिपेंड होते हैं, निर्भर होते हैं, उसे कहते हैं मिश्रित वाक्य। ठीक है बेटा, इसको ध्यान से पढ़ना और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, सब्सक्राइब करना। Thank you, धन्यवाद।